गाइज आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके का lightroom ऐप से डार्क ब्लू सा टोन डालना सिखाएंगे। देख पा रहे हो कि ये फोटो दिखने में कितनी ज़्यादा मस्त लग रही है एंड इस तरीके की एडिटिंग करना एकदम आसान है। आप सिर्फ lightroom ऐप का यूज़ करके इस तरीके की फ़ोटो एडिट कर लोगे एकदम चुटकियों में। आपसे बस रिक्वेस्ट है कि आज की इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, क्योंकि ऐसा वीडियो आपको पूरा यूट्यूब पर कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट देखिए, पाँच छः मिनट का वीडियो है, आप एकदम बढ़िया तरीके से सीख जाएंगे। सो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हमने इस फोटो को यहाँ lightroom ऐप के अंदर ओपन कर लिया है। आपको भी अपनी जिस भी फोटो को एडिट करना हो उसे आपको lightroom ऐप के अंदर ओपन कर लेना है। lightroom ऐप के अंदर आने के बाद सबसे पहले इस फोटो के अंदर अभी हम लाइट की एडजस्टमेंट करेंगे। इसके लिए हम इस लाइट वाले टूल पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू बढ़ाकर प्लस टेन कर देंगे, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट बढ़ा देने के बाद आपको हाईलाइट्स को थोड़ा सा माइनस साइड रखना है। हाईलाइट्स को हम लगभग माइनस सेवेंटी सेवन कर लेते हैं एंड शेडोज आपको दिख रहा होगा, शेडोज भी आपको कम कर लेना है, बट इसे बहुत ज़्यादा कम नहीं करना है। माइनस सेवन माइनस टेन के आसपास आप रख सकते हो, ठीक है। वाइट्स की वैल्यू थोड़ा सा कम कर लेते हैं एंड ब्लैक्स की भी वैल्यू कम कर लेते हैं, ठीक है। ये सब काम कर लेने के बाद आपको यहाँ से क-, यहाँ एक्सपोजर का एक ऑप्शन मिलेगा, एक्सपोजर को आपको माइनस टेन कर लेना है, ठीक है। अब आपको एक बार मैं फोटो दिखाता हूँ, ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। आप देख पा रहे हो कि पहले फोटो लाइट थी एंड अभी फोटो के अंदर ना थोड़ा सा डार्क सा टोन जो है आ गया है। फोटो के अंदर हमारा लाइट का एडजस्टमेंट कंप्लीट होता है। अभी हम इफेक्ट्स टूल के अंदर चलेंगे एंड यहाँ टेक्सचर की वैल्यू बढ़ाकर प्लस एट कर लेंगे एंड क्लैरिटी को, क्लैरिटी की वैल्यू प्लस फोर कर लेंगे, ठीक है। डी एच को आपको बढ़ा लेना है लगभग प्लस टेन के आसपास एंड विग्नेट को आपको माइनस साइड रखना है, विग्नेट आपको माइनस ट्वेंटी फाइव कर लेना है एंड मिड पॉइंट को आपको कम कर लेना है, माइनस मतलब लेफ्ट साइड के तरफ कर लेना है, लगभग इतना कर लेना है लेफ्ट साइड के तरफ फोर्टी टू एंड विग्नेट को लगभग यहाँ माइनस सेवेंटीन के आसपास आपको रख लेना है। अब फेदर आपको दिखेगा, इसकी वैल्यू आपको राइट साइड में बढ़ाकर सिक्सटी वन कर लेना है। एंड फोटो के अंदर देख पा रहे हो कि हमारे मतलब लाइट के एडजस्टमेंट इफेक्ट वगैरह ये सब लग चुका है, ये बिफोर एंड ये आफ्टर। तो यहीं पे गाइज हमारा पहला स्टेप खत्म होता है। अब बढ़ते हैं अपने सेकंड स्टेप की तरफ। इसमें गाइज हमें फोटो के अंदर ना कलर ग्रेडिंग करना है, तो इसके लिए हम जाएंगे इस कलर वाले टूल के अंदर एंड कलर टूल से ही आप किसी भी फोटो को मतलब कलर ग्रेडिंग करोगे तो आप ध्यान से समझो, नहीं तो आप किसी भी तरह का फोटो एडिट नहीं कर पाओगे। सबसे पहले टेम्प की वैल्यू बढ़ा लेते हैं। टेम्प की वैल्यू आपको लगभग इतना बढ़ा लेना है, प्लस फोर्टीन के आसपास, ठीक है। प्लस फोर्टीन गाइज मैंने टेम्प की वैल्यू बढ़ा लिया। अब टिंट की वैल्यू आपको बढ़ाकर प्लस एट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे दो काम आपको करना है, बाकी ये वाइब्रेंस एंड सेचुरेशन दिखेंगे, इन दोनों को आपको नहीं छेड़ना है, ठीक है। अब गाइज आपको जाना है मिक्स टूल के अंदर। मिक्स टूल lightroom का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल है। इसमें बहुत सारे कलर्स आपको दिख रहे होंगे, ये देख पा रहे हो कि यहाँ पे आपको बहुत सारे मतलब आठ कलर्स आपको मिल जाएंगे।
इन, इन्हीं आठों कलर्स का यूज़ करके हम अपनी फ़ोटो के अंदर कलर ग्रेडिंग करेंगे। तो इन सबको समझना आपको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अभी हम आएंगे ब्लू कलर के अंदर एंड ब्लू कलर का सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड कर लेंगे। एक वा कलर आपको दिखेगा, इसका भी सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड एंड ये मैजेंटा कलर पर्पल कलर है, पर्पल कलर का भी सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड। मैजेंटा कलर के अंदर आना है, इसका भी सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड कर लेना है, ठीक है। ये सब कर लेने के बाद आपको आना है ग्रीन कलर के अंदर एंड इसकी ह्यू को पूरा लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का येलो सा टोन जो है क्रिएट हो जाएगा। यहाँ से हम इसकी लुमिनेंस थोड़ा सा कम कर लेते हैं, माइनस थर्टीन एंड यहाँ से इसकी भी सेचुरेशन पूरा माइनस हंड्रेड कर लेंगे। अब गाइज आपको आना है येलो कलर के अंदर एंड यहाँ से इसकी ह्यू को पूरा लेफ्ट साइड की तरफ करना है। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कुछ इस तरीके से ऑरेंज सा टोन जो है आ जाएगा, ठीक है। बाकी इसका भी सेचुरेशन हम पूरा कम कर लेते हैं एंड इसका लुमिनेंस कुछ इस तरीके से हम कम कर लेते हैं, ज़्यादा कम नहीं करना है, लुमिनेंस को लगभग माइनस इलेवन रखना है। अब गाइज आपको ऑरेंज कलर में आना है एंड ऑरेंज कलर बेसिकली हमारे स्किन का कलर होता है, तो ऑरेंज कलर में हम कोई भी चेंज करेंगे तो हमारा स्किन पे इसका अफेक्ट होगा, ठीक है। सिंपल से स्किन का सेचुरेशन हम कम करते हैं, मतलब कि ऑरेंज का सेचुरेशन कम करेंगे तो हमारा जो फेस है, हैंड है, इसका सेचुरेशन कम ऑटोमेटिक हो जाएगा। बाकी यहाँ से आपको ह्यू की वैल्यू थोड़ी सी राइट साइड में बढ़ा लेना है, या लुमिनेंस को प्लस एट कर लेते हैं एंड यहाँ से आप गाइज आपको जाना है रेड कलर में एंड रेड का सेचुरेशन कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है, ठीक है। यहाँ से इसको डन पे क्लिक करना है। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कुछ इस तरीके से डार्क ब्लैक सा टोन जो है आ चुका है। ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। देख पा रहे हो कि अभी फोटो काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है, लेकिन गाइज अभी हमें इस फोटो के अंदर ना ब्लू सा टोन डालना है, डार्क ब्लू सा टोन। तो इसके लिए हम जाएंगे कलर टूल के अंदर। अब जाएंगे यहाँ ग्रेडियंट वाले टूल के अंदर। यहाँ आने के बाद यहाँ पे आपको बेसिकली तीन चीज़ें का यूज करके अपनी फोटो के अंदर ना ब्लू कलर को ऐड करना है। ये रहा शैडोज एंड ये रहा मिड टोन्स एंड ये हाईलाइट्स, ठीक है। सबसे पहले हाईलाइट्स के अंदर आएंगे एंड हाईलाइट्स में कुछ इस तरीके से ब्लू सा टोन जो है ऐड कर लेंगे, ठीक है। हाईलाइट्स में डाल देने के बाद आपको आना है मिड टोन्स में एंड मिड टोन्स में भी सेम कुछ इस तरीके से आपको ब्लू सा टोन जो है डाल लेना है। अब आपको आना है शैडोज में एंड शैडोज में भी हम ब्लू सा टोन डाल लेंगे। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कुछ इस तरीके से डार्क ब्लू सा टोन जो है आ चुका है, मतलब बोल सकते हो ग्रे भी टोन बोल सकते हो। एंड यहाँ से हम इसकी ब्लेंडिंग थोड़ा सा राइट साइड में बढ़ा लेते हैं एंड यहाँ पे आपको दिख रहा है का बैलेंस, तो बैलेंस को थोड़ा सा लेफ्ट साइड की तरफ रखेंगे माइनस सेवनटीन एंड यहाँ से इसको डन कर लेंगे, ठीक है। इतना हो जाने के बाद गाइज आपको जाना है यहाँ से डिटेल्स वाले टूल के अंदर एंड फोटो के अंदर अभी हमें डिटेल्स को ऐड करना है। इसके लिए हम शार्पनिंग की वैल्यू सबसे पहले 49 के आसपास बढ़ा लेंगे, नॉइज रिडक्शन की वैल्यू बढ़ाकर 40 कर लेंगे एंड यहाँ से डिटेल्स की वैल्यू बढ़ाकर 39 कर लेंगे, कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू बढ़ाकर 22 कर लेना है, कलर नॉइज रिडक्शन बढ़ाकर 45 कर लेना है, ठीक है। ये इतना काम देख पा रहे हो गया। डिटेल्स की वैल्यू थोड़ा सा और इंक्रीज कर लेते हैं एंड यहाँ पे अभी फोटो दिखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। थोड़ी सी गाइज हम यहाँ पे कर लेते हैं विग्नेट को और कम, ताकि फोटो में थोड़ा डार्क सा टोन और ज़्यादा दिखे, ठीक है।
तो विग्नेट को हम लगभग यहाँ पे माइनस थर्टी वन कर लिए एंड यहाँ पे हम मिड पॉइंट को भी माइनस साइड रख लेते हैं, मतलब लेफ्ट साइड की तरफ कर लेना है। ये रहा बिफोर का फोटो एंड ये रहा आफ्टर का फोटो। देख पा रहे हो कुछ इस तरीके से डार्क ब्लू सा टोन आप भी अपनी फ़ोटो के अंदर डाल सकते हो। अगर आपको ज़्यादा डार्क चाहिए, मतलब कि चाहिए कि बहुत ज़्यादा डार्क हो, तो आप सिंपल से यहाँ विग्नेट जो मैंने बताया उसको और ज़्यादा आप कम कर लेना। यहाँ से इस ऑप्टिक्स वाले बटन पर क्लिक करके इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है। अब गाइस शेयर वाले आइकॉन पर क्लिक करके सेव टू डिवाइस पे जैसे आप क्लिक करोगे आपकी फ़ोटो आपकी गैलरी के अंदर ईजिली सेव हो जाएगी। सो, काफ़ी ज़्यादा आसान सा ट्यूटोरियल था। I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Love you all, take care, bye bye.